हिंदी मूवीज़ का जितना क्रेज़ यूके में है उतना ही कनाडा में भी है और लंदन की तरह कनाडा की भी कई सारी लोकेशंस पर 90s के ज़माने से हिंदी मूवीज़ की शूटिंग की जाती है। और सबसे पहली बार अजय देवगन की फिल्म दिल जले कनाडा में रिलीज़ की गई थी। उसके बाद आमिर खान की लगान और सनी देओल की गदर रिलीज़ की गई। जी हाँ दोस्तों, जिसके बाद srk की फिल्म कभी अलविदा ना कहना कनाडा में रिलीज हुई, तब से इंडियन मूवीज का क्रेज कनाडा में काफ़ी बढ़ गया और उसके बाद srk की ही डॉन कनाडा में सात हफ्तों तक थिएटर्स में लगी हुई थी। और उसके बाद प्रभास की बाहुबली द बिगनिंग पहली ऐसी फिल्म बनी जो कनाडा में चार इंडियन लैंग्वेजेस में आई थी। जी हाँ, और शाहरुख की हाल ही में आई पठान ने कनाडा में अच्छी खासी कमाई की थी। दोस्तों, कनाडा में इंडियन मूवीज़ का इतना ज़्यादा क्रेज़ होने के पीछे पहला रीज़न तो ये है कि कनाडा में काफ़ी सारे इंडियंस रहते हैं और दूसरा ये कि कैनेडियंस किंग खान यानी कि शाहरुख और खिलाड़ी कुमार यानी कि अक्षय को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। और अब ऐसा एंटिसिपेट किया जा रहा है कि srk की इस साल की आखिरी फिल्म यानी कि dunki कनाडा में पठान से भी ज़्यादा की कमाई करेगी, क्योंकि इसमें शाहरुख dunki फ्लाइट्स के जरिए कनाडा जा रहे हैं और कनाडा की लोकेशंस भी फिल्म में दिखाई जाने वाली है। जवान में जहां शाहरुख और तापसी मेन लीड में हैं, वहीं विकी कौशल और बोमन ईरानी जैसे एक्टर्स सपोर्टिंग रोल में नजर आने वाले हैं। बात करें बोमन ईरानी के dunki के किरदार की, तो वैसे तो बोमन ज्यादातर फिल्मों में एक फनी और कॉमिक रोल प्ले करते हैं, लेकिन dunki में वो इसके अपोजिट रोल में दिखने वाले हैं। इस फिल्म में हमें बोमन ईरानी का विलन वाला अवतार नजर आने वाला है। वो dunki फ्लाइट्स के फाउंडर्स में से एक हो सकते हैं जो सिर्फ अपने बारे में और पैसों के बारे में सोचता है और लोगों की मजबूरी का फायदा उठाकर उन्हें सपने दिखाता है और फिर उन्हीं का सौदा कर उनके सपने को तोड़ देता है। भले ही बोमन एक डार्क रोल में नजर आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं वो हमें हंसाते हुए भी दिखेंगे। शाहरुख खान और बोमन ईरानी ने आज तक कई फिल्मों में साथ काम किया है और बोमन यूनिक और डिफरेंट रोल प्ले करने में काफी माहिर है और उन्हें dunki में देखना फैंस के लिए एक अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है। आजकल फिल्मों की रिलीज के बाद उनकी ओटीटी रिलीज का भी काफ़ी इंतज़ार रहता है सबको और आजकल तो srk के फिल्मों के ओटीटी राइट्स पाने के लिए ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के बीच जंग छिड़ जाती है। तो ऐसे में ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि dunki के ओटीटी राइट्स किस स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म को मिलने वाले हैं। दोस्तों, वैसे आजकल दो ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो सबसे ज़्यादा चलते हैं, जो है नेटफ्लिक्स और डिज्नी प्लस हॉटस्टार। ये दोनों स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि बाकी कई सारी कंट्रीज़ में भी काफ़ी पॉपुलर है। तो dunki के राइट्स इनमें से किसी एक प्लेटफॉर्म को मिल सकते हैं। तो क्या आप भी है dunki के लिए एक्साइटेड? ये हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगति मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सेफ रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.